Friends, आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि जो मैंने अपने घर पे ये su-vastika कंपनी का lithium battery solar inverter system lagaya है, इसके साथ में कैसा experience रहा है, यानी कि जो ये इन्वर्टर सिस्टम है इस ये लगाने के बाद क्या कुछ चेंजेस देखने को मिले हैं। सबसे पहला फ्रेंड्स मैं आपको ये बता देता हूं कि मैंने जो ये सिस्टम लगाया था वो बैकअप के लिए लगाया था। जब से मैंने ये सिस्टम लगाया है मेरे घर की बिजली की समस्या बिल्कुल खत्म हो गई है, यानी कि इसके साथ में मुझे भर भर के बैकअप मिल रहा है। कब गवर्नमेंट सप्लाई आ रही है, कब नहीं आ रही है, कितनी देर के लिए जा रही है, कितनी देर के लिए आ रही है, मुझे कभी भी पता नहीं लगता। और तो और फ्रेंड्स, इसके साथ में मैं अपने घर के हैवी से हैवी अप्लायंस लाता हूं, जैसे कि जब भी जब भी हमें कपड़ों पर प्रेस करनी होती है, प्रेस भी हम इसी के साथ करते हैं, वॉशिंग मशीन, टुल्लू पंप, इंडक्शन चूल्हा भी हम इसके साथ में चलाते हैं और 1.5 टन की एसी भी मैं इसी के ऊपर चला लेता हूं। और फ्रेंड्स, su-vastika के ये सिस्टम लगाने के बाद जो सबसे बड़ा चेंजेस आया है वो आया है बिजली के बिल में। जब से मैंने ये सिस्टम लगाया है उसके बाद मेरे घर पे एक बिजली का बिल आया है। वो बिजली का बिल बहुत ज्यादा डाउन होकर आया है पहले के मुकाबले में। वो डाउन होकर क्यों आया है, एक बार मैं आपको पहले का बिल और अभी का बिल आपको दिखा देता हूं। जैसा कि आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं, ये वाला जो बिजली का बिल है वो पहले आया था इस सिस्टम लगाने से पहले। अभी का जो बिल है यहां पर देख सकते हैं ये आया है। इतना डिफरेंस क्यों आया है वो मैं आपको अभी बताता हूं। जैसा कि आप यहां पे देख पा रहे हैं, यहां पर ये है lithium battery. Lithium battery का फ्रेंड्स सिस्टम क्या होता है, जितनी भी यूनिट से ये चार्ज होती है उतनी ही यूनिट हमें आउटपुट में मिल जाती है, यानी कि यहां पे बिजली का लॉस बिल्कुल भी नहीं होता है। वहीं पर अगर हम बात करें लेड एसिड बैटरी की, लेड एसिड बैटरी को चार्ज करने के लिए 1.5 यूनिट से चार्ज करते हैं और वहां पे हमें आउटपुट में 0.75 यूनिट ही मिलती है, जिससे कि हमारी आधी बिजली तो उसको चार्जिंग करने में ही खराब हो जाती है, यानी कि वेस्ट हो जाती है, जिससे ना तो हमारा बैकअप कंप्लीट होता है और ना ही हमारा बिजली का बिल कम होता है। तो हमारा जो बिजली का बिल है वो lithium battery की वजह से कम आया है। और फ्रेंड्स, lithium battery के solar inverter system का जो सबसे बड़ा पॉइंट मुझे लगा है कि ये बिल्कुल मेंटेनेंस फ्री है। जब से मैंने इस सिस्टम को लगाया है मैंने इसकी कोई देखरेख नहीं की है। मैं आज वीडियो शूट कर रहा हूं रिव्यू के लिए, आज मैंने इसको संभाला है। यानी कि अगर आप एक lithium battery का solar inverter system setup लगा लेते हैं तो आपको कोई मेंटेनेंस करने की जरूरत नहीं पड़ती है। पहले के टाइम पे अगर मैं बात करूं, जब हमारे यहां पर लेड एसिड बैटरी वाला सिस्टम था तो उसके अंदर मुझे बार-बार पानी डालना पड़ता था। अगर मैं किसी सेल के अंदर पानी डालना भूल जाता हूं या फिर कम रह जाता है तो हमारी जो बैटरी है वो खराब हो जाती थी और दोबारा से उसको रिप्लेस करने का खर्चा बढ़ जाता था। तो यहाँ पर बिल्कुल मेंटेनेंस फ्री है। मेंटेनेंस फ्री है तो आपकी जो मेंटेनेंस की कॉस्ट है वो भी बच जाती है। फ्रेंड्स, अगर आपने ये एक बार सिस्टम लगा लिया तो आपको सालों साल इसको देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। फ्रेंड्स, मैं आपको यहां पर यह बता देता हूं कि अगर आपने अपने घर में solar inverter system लगाने का प्लान कर रखा है लेकिन आप कंफ्यूज हैं कि कौन सा सिस्टम आपको लगवाना चाहिए, तो मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि आप su-vastika कंपनी का लिथियम बैटरी वाला solar inverter system install करवाइए। फ्रेंड्स, su-vastika कंपनी की एक खास बात यह है कि आप इस सिस्टम को ऑब्जर्व कर सकते हैं अपने मोबाइल या फिर डेस्कटॉप के ऊपर। इनकी एक सिस्टम के अकॉर्डिंग एप्लीकेशन आती है, उस एप्लीकेशन के ऊपर आपको सारे पैरामीटर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि बैटरी कितने परसेंट चार्ज है, आपके घर का लोड कितना चल रहा है, अभी ग्रिड से पावर कितनी चल रही है या फिर सोलर से कितनी पावर बन रही है। आप सारा डाटा अपने उस एप्लीकेशन के ऊपर देख सकते हैं, यानी कि ऑब्जर्व कर सकते हैं। और तो और फ्रेंड्स, आप उस एप्लीकेशन के ऊपर इस सिस्टम की वारंटी भी देख सकते हैं कि कितनी वारंटी बची हुई है। इसके लिए आपको ना कोई बिल संभाल के रखने की जरूरत पड़ती है, ना कोई वारंटी कार्ड आपको संभालने की जरूरत पड़ेगी। जो भी वारंटी होगी आपको एप्लीकेशन के ऊपर देखने को मिल जाएगी, यानी कि ये एक पेपरलेस वारंटी आपको प्रोवाइड करवाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप भी अपने घर में solar inverter system लगवाना चाहते हैं और su-vastika का लगवाना चाहते हैं तो आप अपने नजदीकी डीलर डिस्ट्रीब्यूटर से कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। इनका वेबसाइट का लिंक भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, वहां पर जाकर भी आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, डिटेल ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके घर का लोड कम है या फिर इससे ज्यादा है तो आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज भी सिस्टम इनसे बनवा सकते हैं। वैसे तो फ्रेंड्स, ये जो सिस्टम है बहुत ही हैवी सिस्टम है। यहां पर हमने 4 किलोवाट का सिस्टम लिया हुआ है। फिर भी अगर आप अपने पेट्रोल पंप, स्कूल, मॉल या फिर कोई और बड़ा सिस्टम के लिए सिस्टम लेना चाहते हैं तो आप su-vastika कंपनी से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करके कस्टमाइज सिस्टम बनवा सकते हैं। ये एक बहुत ही पावरफुल सिस्टम है। यहां पर आप देख सकते हैं मैंने यहां पर 4.8 किलोवाट आवर की lithium battery ली है और यहां पर ये लिया है हमने सोलर हाइब्रिड पीसीयू, जिसके अंदर MPPT solar charge controller use किया हुआ है। इसके ऊपर मैं 4 किलोवाट तक के सोलर पैनल लगा सकता हूं और 4 किलोवाट इसके ऊपर लोड आराम से चला सकता हूं। ये सिस्टम लगाने के बाद मेरे घर के सारे के सारे अप्लायंस बिल्कुल कंटिन्यू चलते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती है। तो फ्रेंड्स, आपको ये सिस्टम कैसा लगा, ये वीडियो कैसी लगी, कमेंट करके हमें जरूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।